Hi everyone, Assalamualaikum, welcome back to my channel. आज मैं शेयर करूंगी आप लोग के साथ karela ki sabji की recipe. और ये सब्ज़ी जो है ना बहुत ही सिंपल तरीके से हम बनाएंगे, बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा। अगर आप मेरी इस recipe को फॉलो करेंगे तो सभी आपके करेले की तारीफ़ करेंगे और बच्चे भी आपकी ये सब्ज़ी खाने लगेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस recipe को बनाना। इसके लिए सबसे पहले मैंने आधा केजी करेला ले लिया था, उसका हमने ऊपर वाला पार्ट ना हल्का सा खुरच कर निकाल लिया था। इस तरह से ज़्यादा नहीं छीलना है, आप देख सकते हैं। तो हमने इसे इस तरह से छील कर निकाल दिया है। अब इसको हम पतले पतले स्लाइस में काट लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से जैसे मैंने काट रखा है, बिल्कुल पतला काटना है आपको। इस तरह से काटने के बाद इसके आपको बीज निकाल लेने हैं। इस तरह से हमने इसके बीज निकाल लिया है और इसको निकालने के बाद हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच नमक। ये रेगुलर नमक है, वही वाला हम नमक इसमें यूज करेंगे। और इसमें डालेंगे गर्म पानी। पानी हमें इतना डालना है कि हमारा करेला जो है ना इसमें डूब जाए अच्छी तरह से। और थोड़ा सा ठंडा होने के बाद ना हम इसको हाथों से अच्छी तरह से मसल लेंगे। इस तरह करने से हमारा नमक जो है ना सारे करेले में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। और इसको हमें आधे घंटे के लिए छोड़ देना है इसी तरह से। और आप देख सकते हैं कि आधा घंटा हो चुका है, तो इसको हम अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे तीन से चार पानी। और वॉश करने के बाद हम उसका पानी निचोड़ लेंगे। और यहाँ पे आप देखिए हमने यहाँ 400 ग्राम प्याज ले लिया है, जिसको हमने चॉप कर लिया है। और ये देखिए करेला हमने धो लिया है, आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो चुका है। और पानी हमने निचोड़ दिया अच्छी तरह से, बिल्कुल भी पानी नहीं है इसमें, देखिए आप इस तरह से। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पे हमने एक कढ़ाई ले लिया है जिसको गैस पे रख दिया है। उसमें डालेंगे एक कप Mustard oil. और आपको karela ki sabji mustard oil में ही बनाना चाहिए क्योंकि इससे टेस्ट अच्छा आ जाता है इसका। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच बारीक कटी हुई लहसुन और चार से पाँच हरी मिर्च, जो पकी हुई मिर्च होती है लाल वाली, वही हम इसमें ऐड करेंगे। और इसको हमें थोड़ा सा ब्राउन कर लेना है। उसके बाद हम इसमें से थोड़ा सा प्याज ले लेंगे और उसको हम हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे, बहुत थोड़ा सा करेंगे, जैसे थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाएगा तो इसमें हम करेला डाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए चेंज हो चुका है, तो हम इसमें करेले कटे हुए डाल देते हैं। सारा करेला हमने इसमें ऐड कर दिया है और इसको हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और हाँ बस अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि हमारी आने वाली हर नई recipe का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अब हम इसमें डाल देंगे हल्दी, नमक और साथ ही हमने जो प्याज बचा के रखा था वो सारा प्याज हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे हमें अच्छी तरह से चला लेना है। और karela ki sabji को हमें बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाना है। इसको पकाने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है। इस तरह से हमें मिक्स करके इसे ढक देना है और बिल्कुल फ्लेम को लो कर देना है और बीच-बीच में इसे चलाते रहना है। और ये देखिए दस मिनट बाद हम इसे फिर चला रहे हैं तो थोड़ा सा ये सॉफ्ट हो चुका है। तो इसी तरह से हमें दस से पंद्रह मिनट में इस तरह से करेले को चलाते रहना है और ढकते रहना है।
जब तक ये हमारा करेला जो है ना पककर गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो यहाँ पे देखिए हमारा करेला पक चुका है। इसे पकाने में 45 मिनट लग गए हैं बिल्कुल लो फ्लेम पे। अब हम इसमें थोड़ा सा नींबू का जूस ऐड कर देंगे। अगर नींबू का जूस नहीं है तो आमचूर पाउडर इसके ऊपर डाल दीजिए। इससे ये होता है कि हमारे करेले में जो भी कड़वापन रहेगा वो बिल्कुल ही चला जाएगा। और इसको मिक्स करने के बाद हम दो से तीन मिनट के लिए इसे ढक देंगे। और ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुका है, हमारा करेला बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। तो इसे हम निकाल लेते हैं एक सर्विंग डिश में। आप देख सकते हैं हमारे करेले का कलर बहुत ही अच्छा आया है। आप इसे दाल चावल या रोटी के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। और इस तरह से आप बना के देखिएगा, ये कड़वा बिल्कुल भी नहीं लगता है। इस तरह बनाएंगे तो आपके बच्चे भी इसे खा लेंगे। तो कैसी लगी आपको हमारे करेले की सिंपल सी recipe? अगर recipe अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना ना भूलें। और आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है आपके लिए अच्छी अच्छी recipe बनाने का। और आपने अभी तक हमें फेसबुक पर फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ फॉलो कर लें, प्रोफाइल लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो फिर मिलते हैं ऐसी ही नई नई recipe के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.